सावित्री सब्ज़ी लेने बाज़ार गई होती है कि तभी उसकी नज़र मिनी स्कर्ट पहनकर बाइक पर जा रही एक लड़की पर जाती है, जिसकी पूरी टांगे दिखाई दे रही थी। ये देख सावित्री अपनी आँखें बंद करते हुए कहती है,
छी छी, शर्मो हया तो जैसे बेची खाई है आजकल की लड़कियों ने। कैसे कैसे कपड़े पहनकर घूमती हैं। अरे इतने छोटे कपड़े तो हमारे जमाने में पाँच साल की बच्चियाँ भी नहीं पहनती थी, जितनी अब पच्चीस साल की पहनती हैं।
बुड़बुड़ाते हुए सावित्री घर आती है, जहाँ वो टीवी पर सूर्य ग्रहण की खबर देखती है।
क्या आज सूर्य ग्रहण है? ठीक है तो जब तक ग्रहण है कोई भी खाना नहीं खाएगा। और तू बड़ी बहू, तू खाने में तुलसी के पत्ते डाल दे।
सर पर घूंघट ओढ़े रेखा मुंडी हिलाती है। कुछ देर बाद सूर्य ग्रहण लग जाता है, तभी रेखा का पति ऑफ़िस से थका हारा घर आता है और फ्रिज में से ब्रेड जैम लगाकर खाने लगता है। ये देख सावित्री गुस्से में चिल्लाते हुए कहती है,
हे राम, कर दिया ना अपसगुन, भला ग्रहण में कौन खाना खाता है?
क्या माँ, अब भूख लग रही है तो कुछ खाओ भी ना क्या? और ठीक है तो कह रहा है वो। अब ये सब पुराने विचारों को त्याग भी दो सावित्री।
आप तो चुप ही रहिए, और तू बड़ी बहू, यहाँ खड़ी खड़ी मेरी शक्ल क्या देख रही है? तू इसे रोक नहीं सकती थी।
माँ जी, वो वो मैं
अब क्या बकरी की तरह मैं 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 कर रही है? अपना पल्लू ठीक कर ये सर से, खिसकना नहीं चाहिए। बहुएँ जितनी मर्यादा में रहें उतनी ही अच्छी लगती हैं। अरे हम भी थे, जितना मर्ज़ी काम करते थे, लेकिन मजा आले कि कभी घूंघट सर से सरका हो। तीन तीन मटके पानी के कुएँ से उठा कर लाना, भैंसों का, खेतों का सब काम देखना। कितना काम होता था हमारे जमाने में, लेकिन एक आजकल की बहुओं को तो आटा गूंथने से लेकर बर्तन धोने तक हर काम के लिए एक बस एक मशीन चाहिए। और छोटे छोटे कपड़े पहनकर इनसे किटी पार्टी करवा लो बस। लेकिन मेरे घर में ये सब नहीं चलेगा। मेरे घर में बहुएँ हमेशा घूंघट में और साड़ी में ही रहेंगी, इसलिए ध्यान रहे, आगे से ये पल्ला खिसके ना तेरे सर से।
जी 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 माँ जी, ध्यान रखूँगी। ये है सावित्री देवी, जिसे मॉडर्न कपड़ों वाली लड़कियाँ बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। सावित्री के दो बेटे थे। बड़े बेटे की शादी हो चुकी थी। बड़ी बहू रेखा बिल्कुल अपनी सास के कहे पर चलती थी, लेकिन फिर भी सावित्री उससे कभी खुश नहीं रहती थी। वो उसके किसी न किसी काम में कमी निकाल ही देती थी। एक रोज जब रेखा अपने कमरे में दिन में आराम कर रही थी तो सावित्री अचानक से उसके कमरे में आती है। तब रेखा करवट बदल रही होती है, जिससे उसकी कमर दिख जाती है। ये देख सावित्री ज़ोर से चिल्लाती है।
छी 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 छी, बस इसी बात का डर था मुझे। सारी शर्मो हया बेच खाई है।
माँ जी, आप लेकिन हुआ क्या?
क्या होना है, करवट लेते वक्त तेरी कमर दिखी कैसे? आज के बाद ऐसा हुआ ना तो अच्छा नहीं होगा बहू।
और इस तरह बंदिशों में रेखा ने अपनी शादी का पूरा एक साल काट लिया और उसकी फ़र्स्ट एनिवर्सरी पर उसका देवर राहुल दिल्ली से कानपुर आता।
भाभी, मुझे ना आप सबको कुछ बताना था तो मुझे लगा इससे अच्छा दिन भला क्या ही होगा। वो मेरे ऑफ़िस में मेरे साथ संध्या काम करती है, अच्छे परिवार से है अच्छा कमाती भी है और मैं उससे शादी करना चाहता हूँ।
मतलब लव मैरिज?
हाँ माँ, लव मैरिज। क्यों? कोई प्रॉब्लम है?
नहीं नहीं, मुझे भला क्या दिक्कत होगी। तुझे पसंद है लड़की तो फिर हमें भी पसंद है।
ये सावित्री का सिद्धांत भी समझ नहीं आता, जो डरता है तो उसे और डराती है, और जो सुनता ही नहीं, उसकी बात झट से मान जाती है।
चुप करिए जी, अब उस शहरी लड़की के पीछे अपने बेटे को तो नहीं खो सकती ना। कहीं उसके लिए सब छोड़कर ही चला गया तो। इसीलिए तो चुपचाप इस शादी के लिए हाँ कर दी। एक बार घर में आ गई तो फिर रेखा और उसमें कोई फ़र्क नहीं कर पाएँगे।
सावित्री अपने छोटे बेटे की शादी के लिए मान जाती है। वो एक महीने बाद दोनों की शादी करवा देते हैं। शादी के बाद दिल्ली से कानपुर कार में आते आते भारी भरकम लहंगे में संध्या काफ़ी थक जाती है और वो एक जगह होटल के पास गाड़ी रुकवाती है। ड्राइवर, गाड़ी रोको, मुझसे अब और ये नहीं पहना जा रहा ये भारी भरकम लहंगा। राहुल, तुम यही रुको, मैं अभी चेंज करके आती हूँ। कुछ देर बाद गाड़ी आकर उसके ससुराल रुकती है। फिर पीछे से संध्या स्कर्ट और टॉप पहनकर सर पर शादी का दुपट्टा लिए निकलती है। संध्या को इस रूप में देखकर सभी हैरान रह जाते हैं।
राहुल बेटा, ये सब बेटा दो जोड़ी में लड़की मांगी थी, इसका मतलब ये नहीं कि ये सचमुच ही दो जोड़ी में आ जाएगी।
वो माँ दूर का सफ़र था ना, और इसने लौटते वक्त लहंगे पर ही वोमिट कर दी, इसीलिए जो इसके हाथ में लगा इसने पहन लिया।
ये राहुल का बच्चा झूठ क्यों बोल रहा है?
चलो संध्या, माँ के पाँव छुओ।
हैं? अरे नहीं नहीं, तुम रहने दो, अगर तुम झुकी तो न जाने क्या क्या झुक जाएगा।
ओह thanks वैसे मैं खुद झुकने के मूड में नहीं थी। वो क्या है ना, मैं बहुत थक चुकी हूँ। वैसे माँ जी, हमारा बेडरूम कहाँ है? वो क्या है ना, मैं पहले बाथ शावर लेना चाहती हूँ। और राहुल डार्लिंग, तुम ना प्लीज़ मुझे बॉडी मसाज दे देना। आज सचमुच मुझे बहुत थकावट है। बताओ ना माँ जी, बेडरूम कहाँ है?
संध्या बस दो मिनट, माँ गृह प्रवेश कर ले।
ओ प्लीज़ थोड़ा जल्दी कीजिए ये सब formalities. I am really so tired. Savitri को मन ही मन बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो कर भी क्या सकती थी। उसने चुपचाप उनका गृह प्रवेश करवाया और बहू बनकर संध्या अपने ससुराल आ जाती है। लेकिन संध्या के कपड़े देख सावित्री डर गई।
ये नई बहू तो कुछ ज़्यादा ही मॉडर्न कपड़े पहनती है। अरे पढ़ी लिखी नौकरी वाली है तो क्या हुआ, सर पर नाचेगी, जो मर्ज़ी रुमाल जितने कपड़े पहनेगी। कहीं कल मुँह दिखाई पर इसने कुछ बेढंगे से कपड़े पहन लिए तो नहीं नहीं नहीं, इसे मुझे ठीक करना ही होगा।
ये सोचकर सावित्री संध्या के कमरे में जाती है।
अरे नई बहू, दिखा तो कल मुँह दिखाई पर क्या पहनने वाली है।
ये वाली साड़ी कैसी है माँ जी?
अच्छी है, लेकिन काला रंग, शादी के बाद ये सब रंग ना कुछ अच्छे नहीं लगते।
और वैसे भी ये सिर्फ़ ब्लैक नहीं है, देखो इसके बॉर्डर पर रेड कलर भी है।
जो भी हो, लेकिन तू ऐसी साड़ी नहीं पहनेगी। चल अब मुझे अपनी साड़ियाँ दिखा, मैं बताती हूँ तुझे कौन सी पहननी है।
संध्या सावित्री को अपनी सभी साड़ियाँ दिखाती है, जिसमें से गुलाबी रंग की साड़ी देख सावित्री कहती है,
हाँ ये वाली, ये अच्छी रहेगी, इसे ही पहन तू।
जी माँ जी। शादी के तुरंत बाद सास का ऐसा बदलता रवैया देख संध्या हैरान थी। सावित्री ने संध्या की साड़ी तो देख ली, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि उसका ब्लाउज कितना हॉट बना है। शाम को मुँह दिखाई पर संध्या वो गुलाबी साड़ी हॉट ब्लाउज के साथ पहनती है। ये देख सावित्री उसकी साड़ी अच्छे से बांधती है।
अरे बहू, ये सर पर पल्ला कर ले, सब मेहमान आएँगे ना तो उनके सामने यूँ सर ढके घूमना अच्छा नहीं लगता।
संध्या साड़ी पहनकर सर पर घूंघट रखकर बाहर आती है। ये देख मोहल्ले की औरतें बात करती हैं। मान गए सावित्री तुझे, मुझे तो लगा था कि ये मुँह दिखाई पर भी मिनी स्कर्ट पहनकर आएगी, लेकिन तूने तो एक दिन में इसे साड़ी पहनना और घूंघट रखना भी सिखा दिया। अरे मेरा नाम सावित्री है, सावित्री। अच्छा संध्या बहू, चल अब इन सबके पाँव छूकर आशीर्वाद लो। सावित्री सबके पाँव छूकर आशीर्वाद लेती है, लेकिन संध्या ये नहीं जानती थी कि उसकी सास किस खेत की मूली है। एक बार जो उसने साड़ी पहन ली तो फिर वेस्टर्न कपड़ों का नंबर तो कभी आने वाला है ही नहीं। अगले दिन उन सबको मंदिर जाना था, इसलिए रात को ही संध्या अपनी सास से जाकर पूछती है कि कल उसे क्या पहनना चाहिए। तुझे क्या पहनना है क्या नहीं, ये सब तो बात की बात है, लेकिन तू इस नाइट ड्रेस में बाहर कैसे आ गई? हमारे घर में ये सब नहीं चलता। लेकिन राहुल ने तो मुझसे कहा था कि मैं जो मर्ज़ी पहन सकती हूँ। अरे उसे क्या पता इन सब के बारे में, रहा भी है वो इस घर में बचपन से तो पहले पढ़ाई के लिए हॉस्टल में और फिर नौकरी के चक्कर में बाहर। तू उसकी बीवी है पर बहू मेरी है और इस घर में मेरी ही चलती है। संध्या उदास हो जाती है और वो अपने कमरे में चली जाती है। उसे उदास देख उसकी जेठानी भी उसके पीछे पीछे उसके कमरे में चली जाती है। उदास मत हो संध्या, इस घर का नाम ऐसे ही सावित्री निवास नहीं पड़ा है, यहाँ बस माँ जी की ही चलती है। उनसे पूछे बिना तो मैं खाना तक नहीं बना सकती, तो कपड़े तो दूर की बात है। अब कपड़े चेंज करके साड़ी पहन लो और किचन में आ जाओ। मुझे नहीं लगता अब वो तुम्हें कभी भी वेस्टर्न ड्रेसेस पहनने देंगी। ऐसे कैसे नहीं पहन सकती? अब तो बस हफ़्ता भर में ये साड़ी पहनूँगी, उसके बाद बिल्कुल नहीं। एक हफ़्ते बाद राहुल संध्या के साथ हनीमून ट्रिप प्लान करता है।
सच में संध्या बहुत मज़ा आएगा। कश्मीर सच में बहुत खूबसूरत है। अच्छा अब तुम पैकिंग कर लो।
संध्या अपनी पैकिंग कर लेती है। फिर जब ये बात सावित्री को पता चलती है तो वो संध्या के पास आती है। अच्छा, कश्मीर जाने की तैयारी हो रही है। दिखा तो तूने क्या क्या रखा है वहाँ पहनने के लिए। वो क्या है ना, ध्यान रखना पड़ता है, कहीं तूने छोटे छोटे कपड़े रख लिए और तुझे सर्दी लग गई तो। हम्म, वो तो मैं समझ ही गई थी कि बिना मेरे कपड़े चेक किए आप मुझे जाने कहाँ देंगी। संध्या हनीमून के लिए चली जाती है, लेकिन वो वहाँ जाकर कुछ वेस्टर्न कपड़े खरीद लेती है और अपनी ढेर सारी फ़ोटोज़ लेती है। लेकिन एक रोज उसकी सास वो फ़ोटोज़ देख लेती है और वो संध्या पर खूब गुस्सा होती है। लेकिन तभी वहाँ सावित्री की सास रत्ना आ जाती है, जो काफ़ी बूढ़ी होती है। लेकिन उन्होंने भी टी शर्ट और पैजामा पहना होता है, साथ ही चश्मा भी लगाया होता है। बताओ भला, क्या बुराई है इन कपड़ों में? मुझे देखो, मैं क्या इन कपड़ों में बुरी लग रही हूँ क्या? अरे जब मैं गाँव में रहकर ऐसे कपड़े पहन सकती हूँ तो फिर मेरे पोते की बहू क्यों नहीं? और तू जानती है आज क्या हुआ? जब मैं रेलवे स्टेशन से लौट रही थी तो साड़ी पहने एक लड़की बाइक पर बैठी थी। उसकी साड़ी बाइक में फंस गई और वो नीचे गिर गई, जिससे उसे थोड़ी चोट आ गई। और वो कोई और नहीं, हमारी बड़ी बहू रेखा है। अभी।